वंदे Purushottam. श्री श्री दादा के द्वारा ठाकुर की भावधारा। एक भाई ठाकुर सेवा के प्रसंग में बोले तो उस पर श्री श्री दादा ने कहा, ठाकुर की सेवा करते समय सेवक के मनोभाव से उनकी सेवा करेंगे, स्वयं शांत रहेंगे। बातचीत के क्रम में श्री श्री दादा ने कहा, कोलकाता विश्वविद्यालय के बंगला विभाग के उस समय के विभागीय प्रधान डॉक्टर आशुतोष भट्टाचार्य विदेश जाकर ग्रामीण संस्कृति का डिमॉन्स्ट्रेशन देना चाहते हैं। अनेक दिनों से लगातार विदेश जाने की इच्छा कर रहे हैं, किंतु सुयोग नहीं पाते हैं। ठाकुर से निवेदन किया, ठाकुर, मेरी एक प्रार्थना है, मैं जिससे किसी प्रकार विदेश जा सकूँ। ठाकुर ने कहा, आप रेगुलर गरद की पंजाबी पहनेंगे। उन्होंने यहाँ से लौटकर गरद की पंजाबी पहनना शुरू की। सभी अवाक थे। आंसू बाबू तो खद्दर की पंजाबी छोड़कर दूसरा कपड़ा पहनते नहीं थे। इस तरह से ठाकुर का निदेश मानकर गरद की पंजाबी पहनने से कई दिनों में विदेश जाने का सुअवसर आ गया। उनकी दया से सब कुछ संभव है। एक भाई ने स्वप्न में देखा, ठाकुर को खाने में कष्ट हो रहा है। मेरे पास आकर उस समय स्वप्न की बातें उल्लेख करके कहा, मैं इस समय क्या करूँगा? मैंने कहा, धान की खेती करके गोविंद भोग चावल ठाकुर भोग में दो। वही किया। गोविंद भोग धान की खेती करके उसकी आर्थिक अवस्था अच्छी हो गई। प्रसंग बदलते हुए कहा, अर्थ और परपार्थ को कभी भी एक साथ जड़ित नहीं करना चाहिए। जड़ित करने से ही विपदा है। एक बार ज्ञानदा ज्ञानेंद्र विकास गोस्वामी ने कई लोगों के दुर्व्यवहार के संबंध में ठाकुर के निकट नालिश की। ठाकुर ने असीम धैर्य सहित सारी बातें सुनकर कहा, ऐ ज्ञान, मनुष्य तो बाघ सिंह पोसता है, उसे अपने वश में रखता है और तुम कई लोगों को वश में नहीं कर पाते हो। श्री श्री ठाकुर के प्रसंग में बातें कर रहे हैं श्री श्री दादा। बातों के दौर में कहा, जिस समय ठाकुर रास्ते में पैदल चलते थे तो मनुष्य टकटकी लगाए रहते थे। प्रतीत होता था जगत के समस्त रूपों का समावेश मानो दयाल ठाकुर में हुआ है। ठाकुर का जब स्वास्थ्य खराब हो गया था तो उस समय भी वे कैसा सुंदर, अधिक वयस में भी कितना सुंदर लगते थे। किसी दिन मानो दोपहर में स्नान नहीं किया, भोग ग्रहण किया, भोग के बाद मिजाज से तंबाकू पी रहे हैं। हल्का असर हुआ है, आँखें भार सी हो गई हैं। किसी को देखते ही पूछ बैठते हैं, खाए हो? गले में भारीपन आ गया है। देखने से प्रतीत होता मानो शरीर में प्रत्येक कैलोरी एब्जॉर्ब कर रही है। उस चेहरा को भुलाना मुश्किल है।
बंगला आलोचना पत्रिका आषाढ़ 1413 से अनुदित अनुवादक श्री जागेश्वर यादव। जय गुरु।